अगले साल 2022 के चुनाव का उत्तर प्रदेश में आगाज हो चुका है। अभी चुनाव आयोग की तरफ से तिथियां निर्धारित नहीं हुई, लेकिन पार्टियां जो है चुनाव की तैयारियां करने में जुटी हुई हैं। कोई भाजपा की पार्टी तो ब्राह्मण सम्मेलन कर रही है, तो कोई सपा जो है प्रबुद्ध सम्मेलन कर रही है। ऐसे में हम आज प्रतापगढ़ जिले के सदर विधानसभा क्षेत्र के रखहा गांव पहुंचे हैं, जहां हमारे साथ कुछ महिलाएं हैं। हम इनसे बातचीत करते हैं कि इस बार किन मुद्दों पर जो है वोट करेंगी। वोट करेंगे
देखिए, मैं महिला हूँ और महिलाओं की बात करूँगी, महिला सुरक्षा पे बात करूँगी और महिलाओं की रसोई में सुविधा होनी चाहिए। महिलाओं की जेब में जब पैसा रहेगा तभी वो अपने परिवार का भरण पोषण कर सकती हैं। सरकार ऐसी होनी चाहिए जो हमारी समस्याओं को समझे, हमारे बच्चों के भविष्य को समझे, हमारे गांव में विकास की बात करे। हम ऐसे ही सरकार को चुनेंगे इस बार।
क्या मुद्दे क्या होंगे इस बार?
मुद्दे विकास के होंगे। आम जनता को क्या चाहिए? शिक्षा, सुरक्षा, रोजगार, सर्विस, और क्या चाहिए? बाकी तो गांव की जनता खेती बाड़ी करती है और अपना पेट पालती है, उसमें भी योगी मोदी ने इस बार लात मार दिया, सांड गाय भैंस जो है छोड़ दिया है, खेती नहीं कर पा रहे हैं लोग। अनाज इतना महंगा हुआ है, सिलेंडर इतना महंगा हुआ है, खाद्य पदार्थ इतने महंगे हैं, सरसों का तेल दो सौ रुपये पार हो गया है।
एक कांग्रेस की जो है पार्टी ने जो है कल 40 परसेंट महिलाओं का टिकट देने के लिए ऐलान कर दिया है, तो ऐसे में क्या लगता है महिलाओं के लिए कुछ नया कर रही कांग्रेस?
देखिए, वो घोषणा करते हैं, जब पार्टियां, जब चुनाव आता है तो घोषणा तो सारी पार्टियां करती हैं। मैं पूछती हूँ, प्रियंका जी उस समय कहाँ रहती हैं जब महिलाओं के साथ अत्याचार होते हैं, तमाम घटनाएं होती हैं, उस समय नहीं निकलती। सिर्फ राजनीति करनी हो और सिर्फ चुनाव आ जाता है तब चालीस परसेंट की याद आती है, उसके पहले क्या होता है? हम ऐसे ही सरकार को चुनेंगे जो वास्तव में हम महिलाओं के दर्द को समझेगी।
क्या विधायक जो जीतते हैं, जनप्रतिनिधि जीतते हैं, तो जनता के बीच में जाते हैं, उनका दुख दर्द बांटने के नहीं आते हैं?
जनता का दुख दर्द क्या बांटेंगे वो? आप देख रहे हैं बीजेपी के सरकार में उनके विधायक धरने पे बैठ रहे हैं, नंगे लेट जा रहे हैं। अभी आपने धीरज ओझा जी को देखा, अभी संगम लाल जी को देखा, लोकतंत्र में जिस तरह से हत्या हुई, जिस तरह से उनके साथ मारपीट हुई, तो क्या आप उम्मीद करते हैं ऐसी सरकार से?
हम्म। ऐसे में सरकार उनकी है, तो क्या लगता है कहीं ना कहीं जो है उनकी सरकार में ही अपना छिछवा लेदर करा रहे हैं?
बिल्कुल उनकी छिछवा लेदर हो रही है, उनके सांसद विधायक मारे जा रहे हैं, पीटे जा रहे हैं। इससे बड़ा लोकतंत्र की हत्या क्या होगी?
इस बार किसकी सरकार चाहती हैं?
इस बार अखिलेश यादव की सरकार बनेगी।
इन्होंने कहा जो है लगातार रसोई गैस का और पेट्रोल डीजल और सांड जो है उत्तर प्रदेश में जो है योगी आदित्यनाथ की सरकार में जो है चढ़ जा रहे हैं, पूरे खेतों को सत्यानाश कर जाए। ऐसे में हमारे साथ और कुछ महिलाएं, क्या इस बार किसकी सरकार आप चाहती हैं?
अखिलेश यादव का आने चाहते हैं भैया।
क्या क्या ऐसा अखिलेश यादव में?
हमारे पास गैस है, गैस दिए हैं मोदी, लेकिन हज़ार बारह सौ रुपया भराई हो गई गैस का।
हम्म, क्या महंगाई ज़्यादा है?
महंगाई ज़्यादा हो गई है, ना कॉलोनी ना नल ना कुछ नहीं कुछ नहीं।
यहाँ विधायक जीतते हैं तो आपके गांव में कभी आते हैं कि नहीं आते हैं?
हमारे लिए तो कुछ नहीं आते यहाँ।
हाँ, क्या लगता है आपकी बार
हाँ। हमें हमें तो अखिलेश को जिताना है।
किन मुद्दों पर वोट देंगी?
अखिलेश यादव का।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
मालती देवी यादव।
इन्होंने कहा इस बार अखिलेश यादव को जो है अपना वोट करेंगे। लेकिन आइए हमारे साथ और कुछ महिलाएं हैं, ये बताइए आपका नाम क्या है?
जी, मेरा नाम उर्मिला यादव है। मैं ग्राम रखा के निवासी हूँ और मैं सरकार से, मैं किसी भी पार्टी के बारे में नहीं बताना चाहती। मैं ये कहना चाहती हूँ, सरकार से ये कहती हूँ कि जब हमारे घर गिर जाते हैं, जब हमारे पास कोई व्यवस्था नहीं होती, चाहे महिलाओं की हो चाहे और चीज़ की हो, तो ना विधायक हमारे गांव में आते हैं, ना कोई प्रधान हमारे गांव में आते हैं। बताइए कि आज सरकार क्या कर रही है। हर जगह लूट मार, हर जगह की व्यवस्था अव्यवस्था हो रही है। अभी देखिए, उन्होंने सरकार ने ये व्यवस्था किया कि महिलाओं को सिलेंडर दीजिए। अभी हमको सिलेंडर दी मोदी जी ने दे दिया, पर अब ये बताइए महंगाई इतनी हो गई है, हम उस सिलेंडर को भरा के खाना कैसे बनाएं? जो महिलाएं पहले भी चूल्हे पे खाना बनाती थी वो आज भी चूल्हे पे खाना बना रही हैं। भैया बताइए सरकार से हम क्या लाभ लें? अभी हमको लैट्रिन बाथरूम की सुविधा दिए दिए छत उड़ गए, ऐसे ही बस सोबाजी में एक बना दिए हैं, कोई उसकी व्यवस्था नहीं दिए, ना टंकी दिए, ना पानी दिए, ना नाली दिए, ना कुछ। ऐस
क्या लग, क्या लगता है इस सरकार में जो है
इस सरकार से भैया हम सहमत नहीं हैं और हम इस बार अखिलेश जी को चुनना चाहते हैं, जिससे हमें पिछली बार वो अखिलेश जी आए थे तो हमको बहुत सुविधाएं मिली थी।
सहमत हैं? किसको इस बार चुनना चाहती हैं?
सो
महिलाओं की सुरक्षा के लिए योगी आदित्यनाथ ने हेल्प डेस्क बनाया है कि अपना जो भी जो है समस्या हो जा करके वहाँ।
जी वो गलत है, वो गलत है। हम थाने के दस चक्कर मारते हैं, महिलाएं बैठी रहती हैं, वो बोलती हैं साहब जी आएंगे तो आपका काम करेंगे। बताइए जब महिला के इतने असुरक्षित हैं तो साहब से सारा काम होना है तो महिला को क्या मान्य है? बताइए। आपने तो बहुत कुछ कह दिया कि हम महिलाओं का बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ, अभी हमारे साथ क्या हो रहा है? हमारी तो एक भी सुनवाई नहीं हो रही। हम थाने के दस चक्कर काटते हैं, हम गांव के निवासी हैं, बहू बेटी हैं, हमको निकलना शर्म महसूस होता है, लेकिन हम हर एक लड़ाई के लिए हमको थाने जाना पड़ता है। बताइए सरकार क्या कर रही है हमारे साथ?
क्या इस सरकार से आप सहमत नहीं हैं?
जी नहीं, इस सरकार से हम सहमत नहीं हैं। हम अखिलेश जी को लाना चाहते हैं समाजवादी, और उन्हीं से सहमत हैं।
इन्होंने कहा कि हम अखिलेश इस बार जो है 2022 का चुनाव जो है उस विकास के मुद्दे पर जो है बात करेंगे। आइए हमारे साथ दादी हैं। दादी, इस बार क्या चुनाव किस तरीके का माहौल है?
अरे भैया बहुत खराब है, का बताई बेटवा। लील गा है गोरू तो चुन के एकदम खाए लेत हा, वैसे ना जिए पावत हा। अखिलेश रहेन है तो देखत हा एम्बुलेंस दई देहेन और सब दई देहेन, पेंशन लगवाए देहेन, ई सब तो सब काट के तो बैठ गएन।
अरे योगी दादा जो है वो दिए हैं आपको सिलेंडर।
नहीं योगी दादा कुछ ना दे, सिलेंडर सिलेंडर देहे यहाँ वो बिना भराए वहीं धरा बा।
सिलेंडर मिला कि नहीं मिला? हाँ हाँ, काहे महंगाई के चलते नहीं भरे?
महंगा महंगाई के चलतन गोरू बछरू छोड़ दे हाँ, खेतों में कुछ ना हो पावत बा, तो कहाँ से मोदी के दे वोट।
हाँ,
अब नहीं अखिलेश आवे।
इन्होंने कहा महंगाई की मार झेल रहे हैं, इसके कारण जो है गैस सिलेंडर घर में भरा पड़ा हुआ है, लेकिन जो है उसका यूज नहीं हो पा रहा है। ऐसे में हमारे साथ और भी जो है महिलाएं हैं।
हमार ये इतना है भैया बच्चे लोग का किसानी में हाँ हरदम हमारा आदमी हर जोते यहाँ उनका पढ़ाए लिखाए कौनो नौकरी की व्यवस्था नहीं हो पाए बाटे। ये परेशान अहा तीस पैंतीस साल का लड़कियाँ हो गया हाँ और वही नौकरी के बारे में वो परेशान अहा। ये सब हमका समस्या है बहुत ज़्यादा जैसे हम पाले ही वैसे सोचत है कि उन्हों अपने हाथ पैर से हमरे सामने खड़ा हो जाए। आपका ये इतना आशीर्वाद है हम और आगे हाँ।
क्या वोट विधायक यहाँ जीते के बाद आवत हैं कि ना आपके गांव में?
अब विधायक तो का कभो नहीं आए यहाँ भैया वोट के जीते के बाद।
सिलेंडर मिला है?
हाँ भैया सिलेंडर मिला है भराए ना पाए ही रखा है।
काहे?
बस ये परेशानी के मारा अब चार ठी बच्चे उनका हाँ हाँ अब बच्चे लोग के नौकरी नहीं मिली।
महंगाई सिलेंडर की जो गैस हुई है इसके कारण नहीं भरा पा रही हैं।
और हमारे बच्चे एक पुलिस में हाँ खाली दुई नंबर से है जहाँ तो डेढ़ नंबर से उनके काट दिया उनका मुकदमा चलत बाटे। अगर आपके
क्या लगता है इस बार किसकी सरकार बननी चाहिए?
बस नहीं अखिलेश की हमहू चाहत ही सरकार बन जाए सब दिन इन्हीं के देहे ही वोट।
आज हम प्रतापगढ़ जिले के जो है सदर विधानसभा और रानीगंज विधानसभा और पट्टी विधानसभा के बीच में खड़े थे, जहां महिलाओं ने जो है महिलाओं से बातचीत की है। तो 2022 के चुनाव को लेकर के उनका साफ तौर पर कहना था कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने हमें गैस सिलेंडर तो दिया है, लेकिन महंगाई इतनी चरम पर है कि जो है उसे भराने की हमें जुगत नहीं करना पड़ रहा है और हमें मजबूरन जो है गैस चूल्हे के बजाय मुझे जो है चूल्हा लकड़ी से खाना बनाना पड़ रहा है। इस बार उत्तर प्रदेश की सरकार को बदलना चाह रहे हैं। प्रतापगढ़ की ज़्यादातर महिलाएं यही इस बार भाजपा की सरकार से असंतुष्ट दिखी। ETV Bharat के लिए प्रतापगढ़ से संजय पाल।